वहीं बरेली के रामनगर में कांग्रेसियों ने किसान जन जागरण अभियान चलाया है, जहां पर सैकड़ों की संख्या में कई गांव में से कांग्रेस कार्यकर्ताओं और किसानों ने हिस्सा लिया। अभियान के तहत नुक्कड़ सभा का भी आयोजन किया गया और वहां मौजूद किसानों को भी उनकी मांग को लेकर जागरूक किया गया। दूसरी तरफ अभियान में उत्तर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अजय कुमार उर्फ लल्लू ने bjp सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि सरकार किसान आयोग का गठन करे और किसान की फसल को नुकसान पहुंचाने वाले आवारा पशुओं से निज-, निजात दिलाए, साथ ही किसानों का कर्ज भी माफ करे। इसी के साथ उन्होंने सरकार को चेतावनी देते हुए ये भी कहा कि यदि किसान की मांगे पूरी नहीं होती है तो 17 मार्च को किसान और कांग्रेस कार्यकर्ता विधानसभा का घेराव करेंगे। वहीं मौके से, मौके पर मौजूद कांग्रेस के जिला अध्यक्ष अशफाक बेग सकलैनी ने बड़ी संख्या में आए किसानों और कार्यकर्ताओं का आभार जताया। आपको बता दें, इस अभियान को प्रियंका गांधी ने शुरू किया है, जिसका मकसद किसानों की मांगे हैं और किसानों की मांगों को सरकार तक पहुंचाना है।